हेलो नमस्कार, जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है paramedical के यूट्यूब चैनल Total Learning पे। तो दोस्तों अक्सर आप सभी लोगों का प्रश्न है, पूछा जाता है बच्चों के द्वारा कि सर मैं paramedical 2024 की तैयारी कर रहा हूं तो मुझे कितना मार्क्स लाना चाहिए गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन लेने के लिए। और दोस्तों आज के वीडियो में आप सभी को मैं पूरे कैटेगरी वाइज बताने वाला हूं कि जनरल वालों के लिए कितना मार्क्स चाहिए, यानी आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे कि आपका रैंक बहुत अच्छा आएगा, है ना। साथ ही साथ S C, S T, O B C, disable quota से जितने भी विद्यार्थी हैं उन सभी के लिए, है ना, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस और मार्क्स लाने जरूरी हैं ताकि उन लोगों को दोस्तों अपना कोर्स और अपना कॉलेज अलॉट हो जाए, है ना। तो दोस्तों आइए इस वीडियोस को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं, नए हैं, तो दोस्तों ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और प्रतिदिन दोस्तों शाम के आठ बजे आप हमारे साथ, है ना, आ, क्लास के अंदर जुड़ करके अपनी तैयारी को बहुत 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 कई गुना बेहतर कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि हमारे जितने भी टीचर्स आप लोगों को पढ़ा रहे हैं वो सारे एक्सपीरियंस वाले टीचर्स हैं और आ, सारे बच्चों ने कहीं ना कहीं आ, उनसे सिलेक्शन लिए हैं दोस्तों। तीन चार सालों से लगातार सिलेक्शन हम लोग दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं क्लासेस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो ज़रूर ज्वाइन करें। और ये जो मैं नंबर आज बताने वाला उससे कई मल्टीपल, है ना, दो टाइम थ्री टाइम मल्टीपल आप नंबर लाओगे अगर आप क्लास को, है ना, शिद्दत से इज्जत से काम करते हो, है ना। कहते हैं ना कि ओम शांति ओम का एक लाइन था कि अगर आप किसी चीज़ को शिद्दत से चाहते हो तो पूरी कायनात उस काम को, है ना, करने में लगा देती है, यानी पूरी नेचर आपको पूरा सहायता करती है। तो आइए दोस्तों अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, फिर आप लोग अपना हंड्रेड परसेंट दीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो पहले टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए, क्योंकि दोस्तों ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगता है। और यहाँ पे दोस्तों क्लास से रिलेटेड जितना भी पीडीएफ, चाहे आप यूट्यूब पे थ्योरी क्लास कर रहे हो उसका भी पीडीएफ मिलेगा, चाहे आप एमसीक्यू का क्लास करो, चाहे आपको कोई नोटिस आया जैसे फॉर्म का अपडेट आया तो डायरेक्ट पहले तो टेलीग्राम पे जाएगा फॉर्म का अपडेट और फिर बाद में वीडियो बन के यूट्यूब पे जाएगा। तो टेलीग्राम से भी जुड़ना जरूरी है दोस्तों, जुड़ जाइएगा। चलिए बात करते हैं लाइक और शेयर सब्सक्राइब वो आप लोग तो कर ही लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को थोड़ा बहुत कुछ चीज़ें बता दूं। जैसे आपके एग्जामिनेशन में science, GK, math, physics, science, GK, math, Hindi, English, science में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आ जाता है। तो ये नंबर ऑफ क्वेश्चन है पच्चीस, बीस, पंद्रह, पंद्रह, है ना। और हर एक क्वेश्चन का दोस्तों आपको पता होगा कि फाइव मार्क्स दिया जाता है। ये छोटा मोटा एग्जाम पैटर्न रहा, क्योंकि दोस्तों हमको ओवरऑल नंबर्स की जरूरत पड़ेगी। तो देख लीजिए साइंस से एक सौ पच्चीस, सौ पचहत्तर, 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 यानी ऑल ओवर बात करें साढ़े चार सौ मार्क्स का आपका एग्जाम होता है। अब इसी साढ़े चार सौ में से आपको अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग कैटेगरी में जो सीटें होती है, क्योंकि सीट तो जो पहले है वो आज भी है, कंपटीशन केवल दोस्तों नंबर ऑफ स्टूडेंट के कारण बढ़ जाता है। तो मैं जो आज नंबर बताने वाला हूँ उससे एक यानी एक अंक यानी कहने का मतलब पाँच दस ही आगे पीछे रहेगा, बाकी वो सेफ रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो मैं हमेशा सेफ ही बताऊंगा, ठीक है। तो साढ़े चार सौ में से अब हम बात करेंगे दोस्तों कि कैटेगरी वाइज सर मैं जनरल से हूँ, मैं कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट करूँ, मैं कितना नंबर लाऊं। तो ध्यान देना दोस्तों, है ना, कि सबसे पहली बात कि जनरल वाले दोस्तों कम से कम तो दोस्तों 350 प्लस लाना होगा, 300 प्लस प्लस से आ, करना होगा, तभी जाकर के आपका एक बढ़िया रैंक आएगा। और ध्यान रखना दोस्तों, ये सारे कैटेगरी वाइज अलग अलग रैंक बनते हैं, तो अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग रैंक के अकॉर्डिंग एडमिशन होता है, ठीक है। जैसे एएनएम हो गया, जीएनएम हो गया, एलटी हो गया यानी लैब टेक्नीशियन, है ना, ऑप्थेल्मिक हो गया, ओटी हो गया यानी ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट, है ना, एनेस्थीसिया हो गया, ऑर्थोपेडिक्स हो गया, है ना, बहुत सारे ईसीजी टेक्नीशियन, बहुत सारे इसके अंदर अब आ चुके हैं फैसिलिटी, है ना, फैसिलिटी। देखिए अगर जनरल से है तो आपका कटऑफ थोड़ा सा हाई रहेगा, क्योंकि दोस्तों जनरल में आपको पता है जनरल में अदर कास्ट के लोग भी आते हैं, ठीक है, तो आपके लिए कहीं ना कहीं ज़्यादा कंपटीशन होता है। तो जनरल में दोस्तों साढ़े तीन सौ नंबर होता है। बाकी ये जो सीटें हैं दोस्तों रिजर्व है अपने अपने। हाँ, आप लोगों के लिए दोस्तों जब ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगा दीजिएगा, है ना, तो ई डब्ल्यू एस से दस परसेंट का रिजर्वेशन मिल जाएगा। यानी दोस्तों आप लोग लगभग लगभग तब पर भी दोस्तों तो तीन सौ प्लस ही स्कोर करना होगा, तो लगभग तीन सौ के अरेंज में आपको चलना होगा। अच्छा, ओबीसी वालों के लिए, तो ओबीसी वालों के लिए दोस्तों आप लोगों के लिए भी कम से कम तो तीन सौ, कम से कम तो 300 प्लस स्कोर करना होगा, तभी दोस्तों आप लोगों का एक बेहतर रैंक आएगा, बेहतर रैंक आएगा दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखिएगा। साढ़े चार सौ में से 300 नंबर लाना होगा। अगर मैं एससी की बात करूं तो एससी वालों के लिए दोस्तों, एससी वालों के लिए देखो एसटी का सीट साढ़े सात परसेंट रिजर्वेशन है, साढ़े सात परसेंट क्या रिजर्वेशन है, और बहुत कम ही स्टूडेंट एसटी के आते हैं, तो लगभग लगभग एसटी वाले बच्चों का एडमिशन हो जाता है, है ना, हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके जब भी रिजल्ट आएगा तो दो तरीके का रैंक दिखेगा, एक कैटेगरी रैंक दिखेगा और एक यूआर रैंक दिखेगा जो कि जनरल से होगा, ठीक है। तो जनरल में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे, और किस सेक्शन के ज़्यादा अटेम्प्ट करेंगे ये भी मैं बताने वाला हूँ, बस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, ठीक है, ठीक है। एस एस सी वालों के लिए मैं बताऊं कि अगर आप 270 प्लस भी करते हो तो आप लोगों का एक बेहतर रैंक आता है और आपका सिलेक्शन हो जाता है। ये सब मिनिमम कट ऑफ है दोस्तों, कम से कम इतना तो रहना ही है आप लोगों को। एस टी वालों के लिए भी, है ना, एस टी वाले भी भाई 270 प्लस करते हैं तो आप लोग नॉर्मली सही रैंक आते हैं, सात आठ नौ दस आ जाता है आप लोगों का रैंक, है ना, और उसी में आप लोगों का एडमिशन भी हो जाता है, ठीक है, आपके कैटेगरी के अंदर आ जाता है इतना अगर आते हैं तो। तो ये तो सर एक डाटा हुआ। अब ध्यान देना थोड़ा सा, अब थोड़ा सा मैं बात बताऊं कि देखो paramedical में अगर आपको एडमिशन लेना है, अच्छा रैंक लाना है, क्योंकि आपको पता है कि रैंक जो है मार्क्स के ऊपर डिपेंड करता है, तो ध्यान देना मेरे भाई, मार्क्स रैंक भी जो डिपेंड करता है कि रैंक आपका बढ़िया कब होगा, जब दोस्तों आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस साइंस का ज़्यादा करोगे, है ना, नंबर ऑफ क्वेश्चंस दोस्तों साइंस का ज़्यादा अटेम्प्ट करोगे, ठीक है, अटेम्प्ट ज़्यादा करोगे नंबर ऑफ साइंस के क्वेश्चंस को, तो दोस्तों रैंक में कहीं ना कहीं बहुत अच्छा सुधार आएगा, क्योंकि मैं एक्सपीरियंस और साथ ही साथ दोस्तों बोर्ड के ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ, ठीक है। जब भी अगर आपको देखना होगा तो जब भी 2024 का नोटिफिकेशन आएगा तो मैं उसमें दिखा दूंगा, 2024 का अपडेट दिखाऊंगा आपको कि वहां पे जैसे ही आप लोग जाते हैं, नोटिफिकेशन पूरा कम से कम 20 पन्ने का होता है, 20 से 25 पन्ने का पूरा ऑल ओवर नोटिफिकेशन, जिसमें आपका कॉलेज का सीट है ना, उस कोर्स के बारे में, उस कोर्स की एलिजिबिलिटी, उस कोर्स का है ना सारा चीज़ आपको मेंशन रहता है उस नोटिफिकेशन में। तो वहीं पे मैंने देखा कि रैंक को किस तरीके से प्रेफर किया जाता है। तो paramedical के अंदर दोस्तों नंबर ऑफ साइंस है ना, नंबर ऑफ क्वेश्चन साइंस के अकॉर्डिंग प्रेफर दिया जाता है। और ऐसे भी ध्यान रखना कि आपको साइंस को ज़्यादा महत्व देना है दोस्तों, है ना, अदर सेक्शंस की उपेक्षा में। देखो अदर सेक्शंस पे भी देना है क्योंकि ये भी आपका रैंक पुश है, क्योंकि ये सब किसको कहते हैं रैंक पुश, लेकिन सबसे ज़्यादा जो रैंक पुश कहा जाता है वो साइंस को कहा जाता है, है ना। अगर साइंस से ज़्यादा क्वेश्चन अगर आप बना लेते हो, जैसे मान लिया जाए, समझो जैसे मान लिया जाए कोई एक विद्यार्थी आया, उसका भी अढ़ाई सौ आया, उसका भी अढ़ाई सौ आया और आपका भी अढ़ाई सौ आया, ठीक है, आपका भी अढ़ाई सौ मार्क्स आया, ऐसे पता नहीं लगेगा कि आपका आएगा। तो देखो एक ए विद्यार्थी एक बी विद्यार्थी, आपका भी अढ़ाई सौ इसका भी अढ़ाई सौ। अब ये अढ़ाई सौ दोस्तों इस तीन सेक्शन से लेके आया, इस चार सेक्शन से लेके आया, और आप दोस्तों नंबर ऑफ ये सेक्शंस, मैथ हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, जीके जिसका कमजोर है कोई दिक्कत नहीं, कुछ ना कुछ लग ही जाता है, ठीक है। मिनिमम कटऑफ बताऊंगा तो इससे कई गुना आप जाओगे, अभी देखना, अभी देखना अभी, ठीक है। तो लगभग आपने 20 क्वेश्चन है तो लगभग लगभग आपने दोस्तों मान लिया जाए आपने चलो तीन चार क्वेश्चन छोड़ दिए, चलो पंद्रह क्वेश्चन आपने साइंस का हंड्रेड परसेंट सही अटेम्प्ट लिया, हंड्रेड परसेंट सही अटेम्प्ट लिया, तो समझना कि आपका रैंक इससे है ना, इससे यानी ये साइंस वाला, साइंस में ज़्यादा आपने अपडेट लिया है तो इसीलिए दोस्तों अटेम्प्ट ज़्यादा लिया और सही भी लिया है, तो वह दोस्तों क्या होगा आपका यहाँ पे आपका रैंक इससे कई गुना बेहतर होगा। आप देख लेना खुद प्रैक्टिकली, साइंस का जिसका ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा, नंबर सेम हो ना तो रैंक उसका अच्छा आ जाएगा। क्वेश्चन आपने सेम अटेम्प्ट किया हो, आ, आपका रैंक बढ़िया होगा क्योंकि आपने साइंस के अटेम्प्ट को ज़्यादा लिया। तो इसलिए साइंस को हल्के में नहीं लेना है क्योंकि साइंस का लेवल भी बहुत अच्छा आता है बाबू, लेवल भी बहुत अच्छा आता है। साइंस का पूरा सवाल नीट के पेपर से रहता है, नीट लेवल मैं कह सकता हूँ इसको, क्योंकि मैंने देखा है दोस्तों नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखा है, paramedical का आने वाले तीन चार सालों का मैंने पेपर देखा है, तो लगभग लगभग नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को उठाते हैं और वो paramedical के एग्जाम में डाल देते हैं। सिंपल सी भाषा में मैं यही कहूंगा।
ठीक है, क्योंकि भाई जितने भी पुराने पुराने बात करो, पुराने नीट के पेपर को जो आसान आसान भाषा में पूछे गए वही डालते हैं दोस्तों, उतना भी टफ नहीं होता है। तो आप लोग को समझ में आया ना कि आप लोगों का रैंक कहाँ से बन रहा है दोस्तों, ठीक है। तो साइंस पे बहुत अच्छे से कमांड करने की बात है। और मैं बताऊं रैंक पुशर, तो ये देखो मैथ, मैथ से आपका मार्क्स गेन होगा, मैथ से आपका क्या होगा, मार्क्स गेन होगा, इंग्लिश से भी मार्क्स गेन होगा बाबू। अब कुछ बच्चे कह रहे सर इंग्लिश तो टफ होता है, हिंदी के मुकाबला में बाबू इंग्लिश आसान है, हिंदी के मुकाबला में इंग्लिश आसान है। आपको पढ़ना क्या है, टेंस अच्छा से पढ़ लीजिए, सेनो एंटो तो बनने वाला नहीं है, कहीं से भी दे देता है, तो साइनो एंटो के पीछे मत रहिए, है ना। साइनो एंटो में से कोई एक आता है, कभी कभी दोनों आ जाता है, तो उसके पीछे मत रहिए। देखो याद रखना, लाइफ में अगर सक्सेस करना है तो वैसे पीछे के, वैसे चीजों के पीछे ज्यादा नहीं भागना है कि जो हमारा कभी नहीं हो सकता है। जैसे साइनो एंटो, विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द कहते हैं हिंदी में, तो बताओ उसका कोई ऐसा भी वर्ड दे सकता है जो आपको ना पता हो, लेकिन हिंदी में आप पर्यायवाची शब्द विलोम शब्द बड़े आराम से बना देंगे हिंदी में। तो कहीं ना कहीं देखो, अगर मैं मार्क्स की बात करूं, अगर कहीं ना कहीं अगर आप हिंदी इंग्लिश पढ़े हो, यूट्यूब पे बात कर रहे हो, यूट्यूब पे फुल सिलेबस पढ़ाया हुआ है, यूट्यूब पे प्लेलिस्ट के अंदर जाओगे full syllabus Jyoti Bhushan sir, Vishal sir ने पढ़ाया है, लगभग लगभग हमारे दो तीन इंग्लिश के टीचर हैं जिन्होंने अपना अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे दिया है आप लोगों के लिए। तो आप किन्हीं के टीचर का उठा लो, प्रीवियस वीडियो भी उठा लो, कोई चेंजेस नहीं है सिलेबस में, प्रीवियस वीडियो भी आपके लिए फायदा है, ठीक है। तो इंग्लिश का हो गया। इंग्लिश के लिए दोस्तों अगर मान लिया जाए पंद्रह क्वेश्चन आता है, तो मेरे भाई तुम बताओ, आ, तुम इतने भी तो हो सकते हैं कि आठ क्वेश्चन तो अटेम्प्ट कर लोगे, आठ क्वेश्चन तो अटेम्प्ट कर लोगे ना। अब बताना है हिंदी में तुम इतने तो नालायक नहीं होगे कि भाई दस क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट होगा। चलो मान लेते हैं एक आध गो पर्यायवाची शब्द नहीं आया, एक पर्यायवाची शब्द आता है, चलो पर्यायवाची शब्द नहीं आया, विलोम शब्द बहुत ईजी आता है, आप लोगों को आ जाएगा विलोम शब्द, ठीक है। चलो दो सवाल थ्योरी यानी कि बुक से रहा वो भी छोड़ दो, यानी तीन सवाल, हम अभी भी दो सवाल मार्जिन लेके चले, यानी पांच सवाल हम आपको छोड़ दिए, पांच सवाल समझ लीजिए आपको नहीं आता है, ठीक है। तो चलो दस क्वेश्चन तो आप लोगों को आता होगा। चलो मैथ की अगर मैं बात करूं, अगर आप यूट्यूब से केवल पढ़े हो तो मैं इतना गारंटी देता हूं, मैं गारंटी के साथ बोलता हूं दोस्तों, चलो एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिया तो चौदह क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही करके आओगे, एक क्वेश्चन छोड़ दिया, चलो चौदह क्वेश्चन यहां से हो गया। चलो जीके से मेरे भाई अगर आप कितने भी नीचे गिरे हुए इंसान हो, कितने भी नीचे गिरे हुए इंसान हो, जीके में दोस्तों थोड़ा बहुत अगर पढ़ते हो तब की बात करो, थोड़ा बहुत पढ़ते हो तब, तब दोस्तों बीस क्वेश्चन आता है, तो आप तो दोस्तों बारह तो कर ही लोगे, बारह तो कर ही लोगे, बारह क्वेश्चन एकदम ईजी है ना, ईजी। और दोस्तों मॉडरेट भी रहते हैं इसमें, मॉडरेट भी, मॉडरेट मतलब उतना टफ नहीं, हार्ड लेवल अलग होता है जिसके आपको पता नहीं है। जैसे पूछ देगा कि चर्च कहाँ है, तो फ्रांस वाला चर्च के नाम दे देगा, तो वैसे वैसे क्वेश्चन तो हम लोग जानते नहीं है और आप लोग नाम सुने भी नहीं। कुछ कुछ बच्चे कहीं पढ़ लिए तो याद रहता है तो टिक आउट हो जाता है। तो वैसे वैसे चीजें जो विदेश में उपलब्ध है तो वो चीजें नहीं मार पाते हैं, गलत हो जाता है, कभी कभी तुक्का सही होता है, तो उसको हम लोग नेगलेक्ट कर देते हैं। आठ क्वेश्चन ऐसे हम ले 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 हैं कि जो हमको आता ही ना हो। बारह क्वेश्चन तो आता ही होगा, इतना तो ईजी सवाल आता है, प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ देखो दस से बारह क्वेश्चन ऐसा होगा जो आपसे आराम से बन गया होगा।
अभी भी बन जाएगा, आपने कंप्लीट सिलेबस भी नहीं ना किया है फिर भी बन जाएगा। अच्छा साइंस में आते हैं दोस्तों, साइंस में तो पढ़ना होगा तभी बनेगा, अन्यथा आपसे नहीं बनेगा। तो साइंस में चलो पंद्रह क्वेश्चन की मैंने चर्चा की थी, पंद्रह क्वेश्चन आपने बना लिया। अब देखा जाए ऑल ओवर कितना क्वेश्चन आपने बनाया, ठीक है। तो यहां से देखो आठ पचे आठ पचे चालीस, है ना, पचास, है ना, चौदह पचे, है ना, सत्तर, साठ, पचहत्तर। तो देखो दोस्तों अब ऑल ओवर आपका कितना मार्क्स आता है, ये मिनिमम बता रहा हूं मेरे भाई, ये मिनिमम बता रहा हूं कि जो अब आप पढ़ोगे हल्का फुल्का भी चार दो तीन घंटा दोगे तब आपका इतना आएगा, और चार पांच घंटा दोगे तो भाई डाटा ही बदल जाएगा, डाटा ही बदल जाएगा, ठीक है। तो देखो यहां से अगर मैं जोड़ूं तो यहां से कितना आएगा, पांच आएगा, है ना। और देखो आ, कितना आएगा, पांच चार नौ, सोलह, सोलह, सोलह चार बीस, बीस अदो बाईस, बाईस और सात, बाईस और सात कितना हो जाएगा मेरे भाई, आप जोड़ दो दो सौ पंचानवे मार्क्स। तो यहां से ये मिनिमम केवल कटअप बताया मैंने कितना, दो सौ पंचानवे मार्क्स, है ना। आप यहां से भी देख सकते हो, यहां से इसको और इसको जोड़ो सौ, है ना, और देखो इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, सात तीन दस, यानी एक सौ बीस आएगा, है ना। कितना आ गया, सौ, एक सौ बीस, दो सौ बीस, आप पचहत्तर जोड़ दो, यानी कि, है ना, समझ में आ गया ना। दो सौ पंचानवे नंबर आपका अभी है, अभी, और जब पढ़ोगे तो भाई तीन सौ तो पार हो ही जाएगा। और मैक्सिमम मैंने क्या बताया, जनरल वालों तक का मैंने बताया तीन सौ, और आप लोग तो ऐसे ही पार कर रहे हो, लगभग लगभग थोड़ा सा मेहनत करोगे तो आ जाएगा। अब देखो मेरे भाई कटअप तो आप लोगों को पता लग गया कि आप लोगों का क्या रहने वाला है और किस तरीके से आने वाला है, किस तरीके से आने वाला है। सब चीज़ों को हम लोग ध्यान में रखते हुए अपनी चीज़ों को समझ रहे हैं, और उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। और रैंक कैसे तैयार होता है ये भी मैंने बताया। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन साइंस पे ज़्यादा वोट डालना चाहिए, आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से साइंस को देना चाहिए, और बाकी जो चैप्टर्स है वो आप लोगों को रैंक को पुश करने में रहेंगे दोस्तों। नंबर गेन होगा तो रैंक कहीं ना कहीं ऊपर होता है, ऐसा नहीं है। अगर ऑल ओवर विद्यार्थी से आपका आपका मार्क्स ज़्यादा हुआ, आप ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, तो आपका रैंक ऑटोमेटिक है कि ऊपर ही जाएगा, है ना। अगर बराबरी में रहा तब भाई रैंक किसका ज़्यादा, उसका ज़्यादा या मेरा। तो अगर मैंने साइंस का अपडेट ज़्यादा लिया है, साइंस का अटेम्प्ट मैंने ज़्यादा लिया है हंड्रेड परसेंट सही, तो मेरा रैंक ज़्यादा अच्छा होगा। और रैंक ज़्यादा अच्छा होगा तो प्रेफरेंस भी आपको पहले दिया जाएगा, आपको पहले बेहतर कॉलेज दिया जाएगा। आप जो कॉलेज अलॉट करोगे डालोगे वही कॉलेज अलॉट हो जाएगा आपका, ठीक है। और दोस्तों देखो आपके लिए दो दो कोर्सेज है, मैं बता रहा हूँ। एक कोर्स है दोस्तों हमारा संकल्प बैच, है ना, जो कि छः सौ उनचास रुपये का है। एक कोर्स है दोस्तों निश्चय बैच, जो कि छः सौ निन्यानवे रुपये का है।
अगर आप इन दोनों में से कोई में भी जुड़ते हो आपको हर एक क्लास मिलेगा। किसी में दोस्तों लाइव, इसमें लाइव अभी चल रहा है इसीलिए छः सौ निन्यानवे है, इसमें बहुत सारी क्लासेस रिकॉर्डिंग है अभी। अभी इसमें क्या है, संकल्प बैच में बहुत सारी क्लासेस रिकॉर्डिंग है, तो आपको क्या होगा ना कि सारी क्लासेस अगर संकल्प बैच में जुड़ते हो तो फायदा ये है कि आपको लगभग क्लासेस आपको मिल गई, लगभग क्लासेस आपको मिल गई। इसमें क्या है कि अभी आपको लगातार पढ़ाया जा रहा है, तो निश्चय बैच भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी करेगा, जो आपको पूरी चीज़ों को जो जो मैंने बताया ना, जिस तरीके से हर एक टीचर बताएंगे आप लोगों को, है ना, हर एक टीचर अपने अपने चैप्टर के अंदर पढ़ाएंगे और लेवल भी बहुत अच्छा रखेंगे दोस्तों, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो। और आप लोग दोस्तों अभी तक से बुक को ऑर्डर नहीं किए हैं तो आप हमारे बुक को भी ऑर्डर कर सकते हैं, क्वेश्चन बैंक का, जिसके आप देख सकते हैं कि बिहार paramedical में किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना। उसी तरीके से यूपी paramedical में तो लगभग लगभग चीज़ें सब जगह सेम है, तो लेकिन हम लोग खास करके बिहार paramedical की बात कर रहे थे। अब मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, वीडियो के साथ। बाकी जो आप लोग कोर्स के बारे में बात कर रहे थे तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कोर्स का वीडियो मिल जाएगा, आप वहाँ से इस वीडियो पे क्लिक करके आप देख लो कि आपको इसमें पूरा कोर्स का बढ़िया सा होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।